हुआ है हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल विदिसा सिंगल किचन में आज हम बनाएंगे ब्रेट फोकोरा जाने जो खाने में बहुत ही स्वाधिस्थ होती है इसे आप पार्टी या ऐसे भी बनाकर खा सकती है पार्टी ओटी हो तब भी बनाकर खि लगे तो लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स और फैमली में शेर कीजिए चलिए बनाते हैं ब्रेट पोकोरा तो आज हम बनाएंगे ब्रेट पोकोरा जिसके लिए हम सबसे पहले आलू उबाल लिए हैं यह आलू तीम पाओगा जिसे हमने ि फ्राइब करेंगे उसके लिए करेंगे चाहिए तीन प्याँच जिसे हमने बाली क enfor लिया है 4-7 मिर्च है अपने हिसाब से लिए थोड़ी सी धन्या की पत्ती है मिर्छ नियुक नोघान रुप्तुक्त всп है c ambos युकष्य भाटा है और mm स्युक्त। मिर्छ नोख कर लिए ने पयुच ए टीख्यी मिर्ष है दो पिंच हेंग है तो हमने गेस पर कराई रख दिया है तो देखिए हमने गेस पर कराई चरा दिया था इसमें तीन चम्मज बरी चमज तेल डाले है अच्छा लगता है तो हमारा तेल अच्छी से गर्म हो गया है इसमें हम लगाएंगे यह फ्राइ करने के लिए अलुके चोखा को फ्राइ करने के लिए हरे मिर्च या अधनिया पति तह इसमें हम सबसे पहले प्याश डालेंगे प्याश सख़ा तला लेते हैं इसे लाल होने तक बुनेंगे अच्छे से और इसे में हम दाल देंगे यह दो पीच हेंग इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तहीं से हम अच्छे से लाल करके भून लेंगे तो देखे हमारा प्याश फ्लाल हो गया है अब इसमें हम डालेंगे यहरी मिच धनिया के पति और इसी में डाल देंगे हम यह पेस्ट प्राम तीखा बना रहे हैं स्पाइसी तो उसके लिए हम छोटे चमाशे आधा चमाश लाल मिश पाउडर और एक छोटा चमाश भनिया पाउडर एक सजेट चमाश और थोरी सी हल्दी देंगे ज्यादा नहीं अब यह इस से छोटाइबा हल्दी चमाश से अब इसे अच्छे से हम भून लेंगे इसे आप अगर जब चयाये बना कर खा सकते हैं कोई पाल 11 यह उटी हो उसमीं भी बनाए तो बहुत ला जवाब लगेगा अगे." खाने में भी और बना कि देने में भी अच्छा लगेगा या आपको सामने कभी चाय के साथ कुछ चपटा खाने का मन कहता भी बना कर खा सकती है यह तेशे हम थोड़ा पाँच मेट भून लेंगे अच्छे से आता देखे हमारा पाँच मेट हो गया है मसाला अच्छे से भून गया है इसमें हम आप डालेंगे स्वाद अनुसार नम्म इसको मिला लेते हैं इसके बाद डालेंगे यह चोखा जिसे हमने मेज करके रख लिया है इसे अच्छे से हम मसाले में सुख्ये को मिक्स कर लेंगे मुंते हुए तो देखे हमारा चोखा अच्छे से भूना गया है अब इसे हम एक खाली में निकाल लेंगे इसके बाद जब यह थोड़ा थंदा हो रहा है तब तक हम अपना इधर बेटर भी मनाएंगे फ़कोरा बनाने के लिए इसे हम निकाल लेते हैं अब इसे हमार चोखा बुना गया बहुत अच्छा से देखने में कितना अच्छा लग रहा है अब इसे ठंडा होने तक होने तक इसे रखते हैं उसके बाद बेटर कप त्यारी कर लेते हैं तो चलिए हम बेटर बना लेते हैं उसके लिए हमने लिया है इस कप से देर कप बेशन और आधा कप सूजी जिसे करारा बनेगा हमारा पकोरा और इसमें हमने एक प्याज लिया है चार जवा लसुल चार सुखे मिर्च आधी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च छोटा चम्मच से और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच हल्दी इसको हम इस बेटर में डाल देंगे इसे हम मिला लेते हैं अब इसमें हम स्वादन से नमक भी डाल लेते हैं अब इसे हम थोड़ा थोड़ा पाने डालकर इसका स्मूध बेटर त्यार करेंगे इसमें गुठली आना परें तो हम थोड़ा थोड़ा पाने डालकर इसका बेटर त्यार करेंगे जिसमें हम पकोरा देप करके तलेंगे थोड़ा सावर पाने डालेंगे यह अभी गारा है तो आसाल पाने डालेंगे इसमें कि इस तरह का बेटर हो जाना चाहिए देखिए अब हमारा बेटर क्यार हो गया है अब हम ब्रेड ले लेते हैं दिखाते हैं आपको तो देखिए हमने बेटर तो त्यार कर ही लिया थैं हमने ब्रेड को भी 20 से ट्रेंगल से अपने काट लिया है अब इसे हम हलका हलका पानी के सायता से मिंगा देंगे ज्यादा नहीं हलका हलका और इस पर हम इस चोखा जो बनाए है उसको हम इस तरह से इस तरह से इसके अंदर इस टॉफिंग कर देंगे और एक ब्रेड और लेंगे और इस पर हम इस तरह से चिपका देंगे हलका हलका पानी लगा दीजी जिस से यह पकर लेगा अब इसे हम इसमें डिप करेंगे और हमने काई रख दिया था चोखा पर गरम होने के लिए गेस पर अब इसे हम डाल का इस तरह से एक एक करके पकोरा बना लेंगे तो हमारा बेटर गढ़ा हो गया इसमें थोड़ा और पानी मिलाएंगे इसे मिक्स कर लेते हैं इसे डाल कर तुरण चलाना नहीं है नहीं तो टूट जाएगा इसी तरह से हम सारे ब्रेट पकोरे बना लेंगे इस तरह से इसको भी हम दीप कर लेंगे और इसे भी हम बगन से डालने लिए ब्रेट को हलका हलका पानी में मिंगो लिजे जिसे बनाने में आसानी होगी यह बच्चो या बरो सबको अच्छा लगता है बरे हो या बच्चे सभी खाना पसंद करते हैं इस तरह से हम बना का त्यार कर लेंगे अब हम हो गया है पाँच मिनट अब देख लेते हैं इसे अगर आप छोटे ब्रेट का बना रही है तो और अच्छा है कि हमने बारा ब्रेट लिया था इस तरह से हम इस तरह से हम सारे ब्रेट को स्टाफिंग बड़ लेंगे हमने फ्लेम को हाई ही रखा है क्योंकि अंदर में चोखा भी भूना हुआ है बस उपर से जिफ्राई करना है हमने बोलना भोल गया था हम बोलना पर अब बड़ाई था हम बोल आप अब अब बोलना भूल गया थे हमने कराई में रिफाइन लिया है फ्राइ करने के लिए पकोड़ा को हमने सारे पकोड़े तल लिया है तो आप अगर चाहें तो कोई भी कुकिंग वैल में फ्राई कर सकती है ने के हमने रिफाइन वैल में ही फ्राई कर रहे हैं हमने पकोड़ा अब कि सारा तल लिया है देखिए कि देखिए कितना अच्छा हमारा ब्रेट पकोड़ा बना है कि तरीज तर से हम सारे तो देखिए हमने तरीज तर से हम तर लेंगे कि तर लिये हैं तो इस तरह से आप बना कर एक बड़ जरूर खाएं हमें कॉमेंट मक्स में दीख के बताएं जै कैसा लगा आपको रेशिपी कैसा लगा हमारे वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमली में अमेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूर ना भूले और फिर हम मिलते हैं एक नए रेशिपी के साथ अगले वीडियो में तब तक अच्छे से रहें स्वा हुआ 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 है